स्वागत है आपका Sports Hour पर, मेरा नाम है आकाश और बात करेंगे pakistan cricket team की और Harbhajan Singh की। देखिए, Harbhajan Singh साहब ने अपने वर्ल्ड कप के सेमीफाइनलिस्ट प्रेडिक्ट करे हैं और जिसमें से मिसिंग है pakistan की टीम। बड़ी अपडेट ये नहीं है कि भाई आ, Harbhajan Singh ने अपने टॉप फोर में pakistan को नहीं रखा, बल्कि जो रीजन बताया है, मतलब जो बताया है कि भाई pakistan की टीम ओडीआईज में, टी ट्वेंटीज में उन्होंने कहा है they are good side, T twenty में they can surprise you. और जो पिछले कुछ आप बड़े इवेंट्स देख रहे हैं, वर्ल्ड कप देख रहे हैं, फाइनल खेलना 2022 में, 2021 में भी सेमीफाइनल खेलना, तो टी ट्वेंटीज में उन्होंने बताया कि भाई pakistan टी ट्वेंटी आउटफिट एक बड़ा स्ट्रांग है, लेकिन ओडीआईज में उन्होंने साफ सीधा एक जो स्टेटमेंट दिया है कि भाई Pakistan is an average ODI side, जो कि एक बहुत ज्यादा आप कह सकते हैं एक बिग स्टेटमेंट है, बोल्ड स्टेटमेंट है, जो कि सोशल मीडिया पर Harbhajan Singh का जो बयान है बहुत ज्यादा ट्रेंड भी कर रहा है कि आपको क्या लगता है कि कितने सहमत आप हैं जो Harbhajan Singh ने बताया भी है। उन्होंने अपने चार सेमीफाइनलिस्ट में उन्होंने ये बताया कि भाई India Australia highly anticipated series है, जरूर इंडिया ने अपने कुछ सीनियर बैटर्स, सीनियर खिलाड़ियों को पहले दो गेम्स में इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया में वहां पर रेस्ट दिया है, लेकिन Harbhajan Singh ने कहा एक बड़ी तगड़ी सीरीज होने वाली है और इंडिया के अलावा जो एक बड़ा स्ट्रॉन्ग कंटेंडर है टाइटल के लिए वो है ऑस्ट्रेलिया। और उसके अलावा उन्होंने जब pakistan की बात आई तो क्या कहा, आपके सामने स्टेटमेंट चला देते हैं और बताते हैं कि भाई उन्होंने ऐसा क्या कहा है। People are saying Pakistan could advance to the semifinals, but in the 50 over format they are just average. They play good cricket in T20 internationals, but my fourth pick would be New Zealand, India, Australia, England and New Zealand. They are my four semifinalists for the World Cup. उन्होंने साफ सीधी बात यही कह दी है जी कि pakistan टी ट्वेंटीज में एक अच्छी खासी यूनिट है, लेकिन ओडीआईज में जो उनको एक रियलिटी चेक भी मिल गया, आप घर पे अच्छा कुछ जीतते हुए आ रहे थे, घर की कंडीशंस में अच्छी खासी विकेटें थी, लेकिन श्रीलंका के अगेंस्ट आप स्लाइटली थोड़े से एक्सपोज वहां पर हो गए और कहीं ना कहीं ओवरऑल एक 50 ओवर यूनिट की अगर आप क्लास की बात करें या वर्ल्ड कप की हम दावेदारी की बात करें, वहां पर बहुत तगड़ा कंपटीशन होने वाला है। एंड अगेन आपको वो टॉप लेवल कंपटीशन दिखाना पड़ेगा अगर आपको टॉप चार में जगह बनानी है। लेकिन Harbhajan Singh साहब ने वहां पर साफ सीधा कह दिया है कि भाई ODI में pakistan एक average यूनिट है और उन्होंने नहीं, उन्हें नहीं लगता कि pakistan टॉप फोर में वहां पर जगह बना पाएगी, बल्कि न्यूजीलैंड को उन्होंने वहां पर पिक करा है। अब जरूर जरूर देखिए pakistan पर सवाल तो उठे हैं कि आप नंबर वन थे, एशिया कप के बिल्डअप में बहुत ज्यादा बातें हो रही थी, आपने अफगानिस्तान को हराया, घर में आपने न्यूजीलैंड को हराया, घर में आपके दो साल से बड़े अच्छे नंबर्स थे, लेकिन जैसे ही आप स्लाइटली टफर ओपोनेंट्स के सामने टेस्ट हुए और टेस्टिंग कंडीशंस में आपका वहां पर आप कह सकते हैं एक बड़ा टेस्ट था कि एशिया कप में against Sri Lanka and against India, वो आपने देखा आप घर में जीत रहे थे। जो आप pakistan लेग की बात करोगे, नेपाल को हराना मतलब उसमें कोई ऐसा नहीं था कि it was no points for guessing कि कौन जीतने वाला है वहां पर। बाबर आजम सौ भी करते हैं। फिर देन आपने सुपर फोर का एक मुकाबला भी खेला जहां पर आपने बांग्लादेश को बुरी तरह से पिटाई कर दी, वहां पर उनकी बुरी तरह से पीटा बांग्लादेश की टीम को। और ऐसा लग रहा था भाई pakistan बड़ा स्ट्रॉन्ग आउटफिट है, क्योंकि आपने लीग मैच में जो कैंडी में खेला गया था इंडिया के अगेंस्ट आपने बड़ी जबरदस्त परफॉर्मेंस वहां पर दी थी, पर मैच आधा ही हो पाया। बॉलिंग से आपने जबरदस्त वहां पर स्टार्ट किया था, हार्दिक और ईशान ने अच्छी पारी वहां पर खेल दी थी। आपका असली टेस्ट था सुपर फोर, लेकिन सुपर फोर में जो गेम्स खेले गए वहां पर आपने देखा भाई कि श्रीलंका के अगेंस्ट आप टेस्ट हुए और वहां पर आप क्लिक नहीं कर पाए। बैटिंग और बॉलिंग से हमने देखा they looked average to be honest. और इंडिया के वर्सेस भी आपने देखा 228 रन की मतलब एक भारी भरकम हार आपको वहां पर हैंड ओवर कर दी। और उसके बाद आपने देखा कि भाई हां, pakistan cricket का जो बार बार सोशल मीडिया पर ट्रेंड हुआ कि pakistan की टीम एक्सपोज हो गई, यहां पर जब क्वालिटी चेक हुआ तो वहां पर pakistan की टीम फेल हो गई। कहीं ना कहीं Harbhajan Singh ने उसी चीज का भी रेफरेंस दिया है कि भाई मुझे लगता है कि ODI में कि वो average क्रिकेट खेल रहे हैं वो इनफ नहीं होगा वर्ल्ड कप जैसे हाईली कंटेस्टेड टूर्नामेंट में कि आप टॉप फोर में वहां पर जगह बना पाओ। और इसी वजह से उन्होंने साफ सीधा वर्डिक्ट दे दिया है कि भाई इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड बड़े दावेदार हैं। और फोर्थ उन्होंने कहा पिक करने को जब कहा कि सब कह रहे हैं, जैसे उन्होंने कहा कि एवरीवन is saying Pakistan है, पर उन्होंने कहा कि भाई ODI में मुझे नहीं लगता, ODI में एक average, मतलब ये स्टेटमेंट ही आप कह सकते हैं कि ज्यादा ट्रेंड कर रहा है कि आपने pakistan को average यूनिट बना बता दिया। अब भाई ये तो समय बताएगा, क्या पता pakistan कम बैक करके एक अच्छा रिप्लाई वहां पर दे पाए, लेकिन फिलहाल बड़ी अपडेट यही थी। Harbhajan Singh ने अपने टॉप फोर बताए वर्ल्ड कप के लिए जिसमें से pakistan मिसिंग है, और उन्होंने साफ सीधा कह दिया कि भाई pakistan का कोई चांस नहीं है, they are an average ODI unit. फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मैं लेता हूं इजाजत। जय हिंद, जय भारत।